हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज मैं आपके लिए अर्निंग की एक और यूनिक वेबसाइट लेके आई हूं जिसके हेल्प से आप अपने घर बैठे किसी भी नए पुराने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप से काफ़ी अच्छी खासी कमाई कर पाएंगे। एंड फ्रेंड्स, आज मैं आपको जिस अर्निंग ट्रिक के बारे में बताऊंगी वो काफ़ी ईजी सा अर्निंग मेथड है। एंड सबसे बड़ी बात, उसके लिए आपको किसी स्पेशल स्किल की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी स्पेशल क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है। इस काम को एक हाउस मेकर भी कर सकती है एंड एक स्टूडेंट भी कर सकता है। आप सिर्फ एक वेबसाइट से लाखों हज़ारों कोर्सेज ऑनलाइन डाउनलोड करके उसको अपने मन मुताबिक कीमत पे बेच के अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात, ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन वेबसाइट है, हंड्रेड परसेंट लीगल है और सबसे बड़ी बात, ये कॉपीराइट फ्री है। आप इससे कोई भी ई बुक डाउनलोड कीजिए, ऐप डाउनलोड कीजिए या किसी भी तरह का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कीजिए, ये हंड्रेड परसेंट कॉपीराइट फ्री है, तो आपको किसी भी तरह की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लीगल तरीके से लाखों हज़ारों ऑनलाइन कोर्सेज ऐसे ही डाउनलोड करके उसको अपने मन मुताबिक कीमत पे बेच के और काफ़ी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। बस आपको छोटे-छोटे जो स्टेप्स हैं उसको फॉलो करने हैं। मतलब अगर आप सिंपली देखिए तो सिर्फ एक कॉपी एंड पेस्ट मेथड है कि आपको एक जगह से इसको कॉपी करना है और दूसरे जगह पे इसको पेस्ट कर देना है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नंदिनी और मैं आपके लिए अर्निंग और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस लेके आती हूँ। एंड दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ऑल्सो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पे हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि उसी से आपको मेरे अपकमिंग वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन मिलते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जिस वेबसाइट के बारे में बताऊंगी उसका नाम है indigitalworks.com। आप एक बार सर्च कीजिएगा तो आप देखेंगे बहुत सारे वेबसाइट्स ऐसे इस तरह के जो इंटरनेट पे अवेलेबल है, जहां पे आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वेबसाइट के बारे में बताती हूँ, indigitalworks.com। इस वेबसाइट पे आप लाखों हज़ारों कोर्सेज ऑलरेडी अवेलेबल है, फ्री कॉपीराइट, हंड्रेड परसेंट लेजिट है, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। आप बस उन कोर्सेज को डाउनलोड कीजिएगा और उसको अपने मन मुताबिक कीमत पे आगे में बेच के अच्छी खासी कमाई कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पे ले चलती हूँ और एक एक स्टेप आपको समझाती हूँ। तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आ गए हैं। अब मैं आपको indigitalworks.com के वेबसाइट पे ले चलती हूँ। एंड दोस्तों, हम indigitalworks.com के वेबसाइट पे आ गए हैं। एंड यहाँ पे सबसे पहले हमें देखना है पी एल आर प्रोडक्ट्स क्या होते हैं। पी एल आर का फुल फॉर्म होता है private label right. P L R का फुल फॉर्म होता है प्राइवेट लेबल राइट वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो होते हैं पी एल आर प्रोडक्ट्स। दोस्तों, जो पी एल आर के प्रोडक्ट्स होते हैं वो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, 100% कॉपीराइट होते हैं, जिसको आप डाउनलोड करके आसानी से आगे में बेच सकते हैं। और पी एल आर प्रोडक्ट्स बहुत सारे होते हैं, जैसे कि ई बुक हो गया, जैसे कि कोई ऐप हो गया, जैसे कि कोई सॉफ्टवेयर हो गया। तो इसके अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, जो कॉपीराइट फ्री होते हैं, 100% लीगल होते हैं। आप इसको आसानी से डाउनलोड करके आगे में बेच के और अपने मन मुताबिक कीमत इसको बेच के कमा सकते हैं। आप सिर्फ एक मेथड से अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। एंड दोस्तों, मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, मैंने बहुत सारे वेबसाइट पे विज़िट किया है, लेकिन मुझे सबसे अच्छा यही वेबसाइट लगा है indigitalworks.com। आप यहाँ पे आगे में जाएंगे फ्री प्रोडक्ट्स में तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो अवेलेबल हैं, जैसे फ्री ई बुक हो गया, फ्री सॉफ्टवेयर हो गए, फ्री वीडियोस हो गए, फ्री टेम्पलेट्स हो गए, फ्री ग्राफिक्स हो गए एंड फ्री म्यूज़िक हो गए। यहाँ पे यहाँ पे आप इन सारों को डाउनलोड करके आसानी से बेच सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहती हूँ और भी बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जिनको मैंने सर्च किया है, जैसे कि I D P L R dot com. इस वेबसाइट पे आप देख सकते हो कितने सारे e book, videos, audio pack, turn key sites, बहुत सारे टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसको आप डाउनलोड करके आसानी से यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइस, यहाँ पे दूसरी वेबसाइट है जिसका नाम है resale rights weekly dot com. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बहुत सारे free of cost e book, videos, templates, graphics हैं अवेलेबल, जिसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं एंड उसको अपने ज़रूरत के हिसाब से आगे में यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम indigitalworks.com के वेबसाइट पे चलते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ वहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करेंगे और रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक पेज ओपन होगा, जिसको स्क्रॉल करके हम नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद लेफ्ट साइड में आप देखोगे यहाँ लिखा है फ्री मेंबरशिप। फ्री मेंबरशिप के नीचे आप देखेंगे लिखा हुआ है रजिस्टर फॉर फ्री। आप रजिस्टर फॉर फ्री पे क्लिक कीजिएगा। सो क्लिक करते ही आपको एक पेज ओपन मिलेगा जिस पे लिखा हुआ है अपग्रेड मेंबरशिप। यहाँ पे आप देखोगे मेंबरशिप टाइप में ऑलरेडी आपने फ्री चूज कर रखा है, सिल्वर मेंबरशिप फ्री। एंड उसके बाद आपको अपने कुछ इन्फॉर्मेशन देना है, जैसे कि फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, अपना ईमेल एड्रेस देना है कंफर्म ईमेल एड्रेस डालना है, एक पासवर्ड जनरेट कर लेना है, कंफर्म पासवर्ड डालना है एंड यहाँ पे I am not a robot पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। दोस्तों मैंने सारे इन्फॉर्मेशन फिल कर लिए हैं एंड मेक श्योर आप भी ये सारे इन्फॉर्मेशन अच्छे से करेक्टली डाल लीजिएगा। एंड इसके बाद आपने जो भी ईमेल आईडी इसमें रजिस्टर किया है उस पर आपको एक मेल आया होगा, उस मेल को आप ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद आपको एक अकाउंट वेरिफिकेशन का लिंक आया होगा, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे एंड जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपको लिखा हुआ आएगा thank you for signing up. इसका मतलब कि आपने अपने अकाउंट को साइन अप कर लिया। इसके बाद आप नीचे में देखेंगे लिखा हुआ है enjoy your membership, please click here to access your area. तो क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। एंड गाइस आप देख सकते हैं indigitalworks.com पे हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया है और आप लॉगिन भी कर चुके हैं। इसके बाद आपको ऊपर में फ्री प्रोडक्ट्स जहां लिखा है वहां पे क्लिक करना है। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे फ्री प्रोडक्ट ऑलरेडी अवेलेबल हैं, जैसे कि free book, free software, free videos, free templates, free graphics, free music. तो आज आप इसमें से कुछ भी एक चूज़ कर लीजिएगा। मैं ई बुक चूज़ कर रही हूँ। एंड दोस्तों जैसे ही आप ई बुक चूज़ करेंगे आपको बहुत सारे कैटेगरी के ई बुक दिखने लगेंगे। आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के आपको ई बुक दिखेंगे। आप अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग कोई भी एक ई बुक चूज़ कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे the insider guide to niche researcher इसको मैं क्लिक कर रही हूँ। एंड दोस्तों जैसे ही आप इस लिंक को क्लिक करेंगे आपको एक पेज ओपन होगा जहां पे नीश रिसर्चर के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। आप इस पेज के सबसे ऊपर में देखेंगे डाउनलोड का ऑप्शन है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। एंड इसके साथ साथ जो भी इंफॉर्मेशन है आप उसको एक जगह कॉपी करके रख लीजिएगा ताकि आपको बार बार इस पेज पे आने की ज़रूरत ना पड़े। एंड दोस्तों इसको डाउनलोड करने के बाद जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस तरह के बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहां से आप इस तरह का काम कर सकते हैं। जैसे कि आप I D P L R dot com के वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको इसी तरह का एक ई बुक डाउनलोड करके और जो भी प्रोसेस है आपको आगे करना है। अगर आप इसके बाद माई रीसेल राइट्स प्रोडक्ट्स के वेबसाइट पे जाते हैं तो यहाँ पे भी आपको ई बुक वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से भी आपको अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग एक ई बुक डाउनलोड कर लेना है और उसको अपने अकॉर्डिंग आगे में जैसे यूज़ करना है आप कर सकते हैं। तो ये रहे वेबसाइट्स कुछ जो हम पीएलआर प्रोडक्ट्स के लिए यूज़ करते हैं। एंड दोस्तों इसके बाद एंड दोस्तों, इसके बाद आपको एक ऐसी वेबसाइट सर्च करनी है जहाँ पे आप ये सारे ई बुक्स जो हैं उसको बेच सकें। तो ऐसी ही एक वेबसाइट है गमरोड डॉट कॉम, जहाँ पे आप इस तरह की ई बुक्स की सेलिंग कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको ऊपर में स्टार्ट सेलिंग लिखा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक साइन अप फॉर गमरोड का पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको कनेक्ट विथ फेसबुक ऑप्शन है और कनेक्ट विथ ट्विटर ऑप्शन है। मतलब ये दोनों ऑप्शन आप यूज़ करके अपना अकाउंट गमरोड डॉट कॉम पे क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट विथ फेसबुक चूज़ किया है। यहाँ पे मैं फेसबुक के थ्रू अकाउंट ओपन कर चुकी हूँ एंड इसके बाद मुझे एक पेज ओपन मिला है, वेलकम टू गमरोड। यहाँ पे भी आपको अपने कुछ इन्फॉर्मेशन देने हैं, जैसे कि नेम हो गया, यूज़र नेम हो गया, बायो हो गया, फोटो हो गया। अब यहाँ पे नेम में आप अपने ऑर्गेनाइजेशन का नेम डाल लीजिएगा या आप अपना फुल नेम भी डाल सकते हैं। एंड यूज़र नेम में आप एक यूज़र नेम सेलेक्ट कर लीजिएगा अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग। इसके बाद बायो में आप अपने बारे में कुछ लिख सकते हैं, जैसे कि आप काम क्या करते हैं, नीस रिसर्चर के बारे में आप कुछ लिख सकते हैं, जो भी आपको लगता है कि आप कर सकते हैं यहाँ पे आप अच्छे से फील कर लीजिएगा। इसके बाद फ़ोटोज़ में आप चाहें तो आप अपनी फ़ोटोज़ भी अपलोड कर सकते हैं या अगर आप चाहें तो इस, इस मेथड को एक स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद कम्युनिटी में आप यहाँ से एक कम्युनिटी चूज कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे बहुत सारे कम्युनिटी दिए हुए हैं। इसके बाद कंट्री में आप इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा एंड उसके बाद next add your first product पे क्लिक कीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक पेज ओपन मिलेगा, पब्लिश योर फर्स्ट प्रोडक्ट। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, classic, pre order and membership. आपको इन तीनों में से कुछ भी चेंज नहीं करना है। एंड उसके बाद नेम है, नेम में आपको नेम ऑफ प्रोडक्ट लिखना है। तो यहाँ पे मेक श्योर आपने जो भी ई बुक डाउनलोड किए हैं आप उसी का नाम लिखिएगा। एंड उसके बाद अमाउंट, अमाउंट में आप एक बार मार्केट चेक कर लीजिएगा कि लोगों ने एक ई बुक के कितने प्राइस रखे हैं, आप उससे थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा करके अपना प्राइस यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। एंड इसके बाद नेक्स्ट कस्टमाइज पे क्लिक कीजिएगा। एंड इसके बाद एक और पेज ओपन होगा, व्हाट यू आर क्रिएटिंग. यहाँ पे आपने जो नेम मेंशन किया है वो आपको दिख रहा होगा, मैंने नीस रिसर्चर लिखा हुआ था तो मुझे वही लिखा हुआ आ रहा है। एंड सेकंड में डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको अपने प्रोडक्ट के बारे में बिल्कुल अच्छे से डिफाइन करना है, उसके अंदर जो भी कुछ आपने लिखा है या पढ़ा है या आपने जो भी कुछ डाउनलोड किया है उसको अच्छे से मेंशन करना है, ताकि जो भी बायर है वो आपकी बुक को पढ़ते ही एक बार में इम्प्रेस हो जाए और वो आपकी बुक को खरीद ले। इसके बाद आप चाहें तो नीचे में कवर फाइल भी डाल सकते हैं। एंड उसके बाद कॉल टू एक्शन में आई वांट दिस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे हैं, बाय दिस और पेज। आप जो भी चाहेंगे वो ऑप्शन आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आप जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे बायर को वही दिखेगा। इसके बाद नीचे में एडिशनल डिटेल्स है, आप चाहे तो यहाँ पे भी अपने ई बुक के बारे में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, जिससे जो बायर है वो आसानी से इसको पढ़ सके और इम्प्रेस होके वो आपकी बुक को बाय कर ले। एंड इसके बाद नीचे में कंटेंट लिखा है, यहाँ पे आपका जो फाइल है उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। कंटेंट अपलोड करने के बाद दोस्तों आप नीचे में देखेंगे और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, आप इसको भी फील कर लीजिएगा। एंड दोस्तों I am requesting you, ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है तो आप जितना अच्छे से हो सके आप नेम यहाँ पे डालिएगा, अपने प्रोजेक्ट के बारे में, अपने प्रोडक्ट के बारे में जो भी डिस्क्रिप्शन है बिल्कुल अच्छे से दीजिएगा, इम्प्रेसिव दीजिएगा, ताकि जो भी बायर है वो आपके प्रोडक्ट्स को देखते ही उसको ऐसा लगे कि हाँ इसको मैं ले सकता हूँ। तो आप इसको अच्छे से बिल्कुल जितने अच्छे से हो सके आप टाइम लेके, एक बार ही करना है तो आप बिल्कुल अच्छे से टाइम लेके इसको अच्छे से हर चीज़ इसमें डिटेल जो है वो फिल कर दीजिएगा। एंड सब कुछ करने के बाद आप राइट साइड में टॉप में देखोगे सेव चेंजेस लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद जो भी आपके जो चेंजेस हैं उसको आप सेव कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आपको पब्लिश पे क्लिक करना है। तो सारे चेंजेस आप सेव करने के बाद यहाँ पे जो पब्लिश है यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा। एंड जैसे ही आप पब्लिक पे इसको क्लिक करेंगे तो आपके जो भी ई बुक है वो पब्लिश हो जाएगा। तो जो भी कस्टमर है जिन जिन्हें इस तरह की ई बुक परचेज करनी है तो उसको आपका ही ई बुक देखेगा। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जो भी डिटेल है, जो भी आपके प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन है, उसको आप अच्छे से फील कर लीजिएगा ताकि आपका जो भी प्रोडक्ट है वो सबसे पहले दिखे। देखिए दोस्तों, जितना अच्छा आप इसमें इंफॉर्मेशन फील कीजिएगा, जितना अच्छा आप इसका डिस्क्रिप्शन डालिएगा, उतना ज़्यादा आपका ई बुक जो है वो ग्रो करेगा, वो सबसे फर्स्ट पेज पे दिखेगा। एंड दोस्तों, जैसे ही कोई बायर आपके नेम के बुक से कोई ई बुक सर्च करता है तो उसको सबसे पहले आपका
सो फ्रेंड्स, मैंने आपको अर्निंग की एक यूनिक ट्रिक बताई जो बिल्कुल नया है। इसमें आपको सिंपली एक कॉपी पेस्ट मेथड के हेल्प से घर बैठे काफ़ी अच्छी खासी कमाई कर पाएंगे। एंड दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। ऑल्सो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पे हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि उसी से आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे। Till then, stay safe, stay healthy. Thank you.